चलिए गाइस, अपना जो काम है आज का मेरे ख्याल से स्टार्ट कर लेते हैं। अभी ये जो क्वेश्चन नंबर 6 है ना, this is quite a easy question. इसके अंदर प्रोसेस अकाउंट वगैरह नहीं बनाना है, बस उन लोगों ने ऑफ द ट्रैक कुछ ना कुछ पूछ लिया है। Okay, any other question I will answer at the end of the lecture please, ठीक है। तो स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे आइए प्लीज। पढ़िए। In a manufacturing unit raw material passes through 4 processes, 1, 2, 3, 4, okay, and the output of each process is the input of the subsequent process, जैसे हमेशा होता है। The process, the loss in 4 processes 1, 2, 3, 4 are respectively 25, 20, 20 and 16 two-third of input. ठीक है, तो हर प्रोसेस के ना इतने परसेंटेज का लॉस है। If the end product at the end of process 4 is 40,000 kgs, what is the quantity of raw material required to be fed at the beginning of process 1? बस यहीं तक पढ़ना और कुछ नहीं। देखो अभी यहां पर क्या लिखा हुआ है कि उन लोगों को ना जो एंड प्रोडक्ट चाहिए, एंड प्रोडक्ट मतलब एंड ऑफ प्रोसेस 4 के अंदर उनको यहां पर कितना केजीज का आउटपुट चाहिए, 40,000। तो वो लोग तुमको क्या पूछ रहा है, प्रोसेस 1 के शुरू में कितना रॉ मटेरियल डालें ताकि प्रोसेस एंड, प्रोसेस फोर्थ के एंड तक जो आउटपुट निकले कितने का निकले, 40,000। Okay, they want how much raw material should be introduce right in the beginning. ठीक है, तो <clears throat> यहां पर बस इतना ही पढ़ना और ये वाला चीज खुद ब खुद पढ़ो एक और बार। तुम्हारे पास 4 मिनट हैं, मेरे ख्याल से this is going to be a simple question that most of people will be able to answer. मेरे को प्राइवेट चैट के ऊपर ही भेजना। First question you also try today yourself. Himanshu वो करेक्ट है, सानियम गलत है, नताशा वो गलत है, मेरा टाइमर ही नहीं स्टार्ट, स्टार्ट हुआ, एक मिनट, अभी तीन मिनट ही रह गए भाई, फिर से नहीं स्टार्ट हुआ। कुणाल गलत है, हर प्रोसेस के अंदर ये वाला लॉस होएगा जो इधर दिया हुआ है। और अगर फाइनली आगोश करेक्ट है, फाइनली अगर फोर्टी थाउजेंड चाहिए तो इनपुट कितना करना पड़ेगा? कुशाल वो रॉन्ग है, लॉस इनपुट के अंदर से होता है, लॉस इनपुट के अंदर से होता है। सृष्टि वो रॉन्ग है, हर्षी करेक्ट है, साक्षी करेक्ट है, देव करेक्ट है, प्रथम करेक्ट है, तने करेक्ट है, वत्सल करेक्ट है, आदर्श रॉन्ग है, पलक करेक्ट है, चिराग करेक्ट है, विजेत वो रॉन्ग है बेटा। मैं एक मिनट तुम लोगों को कम ही दे रहा हूं, तो लास्ट twenty eight seconds. Shridhar correct है, कृतिका रॉन्ग है, अनुमीत रॉन्ग करेक्ट है, महक रॉन्ग है, प्रथम रॉन्ग है, साहिल गलत है, कुणाल करेक्ट है बेटा, वो पहले भी शायद बोला था आपको। चलो सुनो, जॉब डन, मेरे ख्याल से मैंने ज्यादा टाइम दे ही दिया था। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है अभी अपना स्टार्ट कर लेते हैं। सुनो, there are many ways to be doing. Ayush Jai वो करेक्ट है। सुनो मेरी बात, there are some things that I can give you extra also in this particular question, ताकि अगर कभी किसी ने कुछ और पूछ लिया in exams you are capable of answering that also. ठीक है, तो स्टार्ट कर लेते हैं। uh, मैं क्या बोलता हूं, I can tell you the answer by three ways. Let me tell you, चलो by all three ways we'll write down, and next question we will do by any one of the three ways. ठीक है, क्योंकि next question is slightly a question that is similar to this. ठीक है, तो यहां पे चलो तो ऐसा लिखना स्टार्ट करो, let input in process one be hundred kgs. Sahil वो गलत है, सुजय वो गलत है, अक्षय करेक्ट है। चलो सुनो, बस अभी मेरे को प्लीज वो answers वो मत दो, I want to concentrate on this. लिखो इनपुट इन प्रोसेस 1 100 kgs less loss in process 1. This will give you output of process 1. Input less loss will give you the output. Output of process 1, आगे बोलो ना तुम लोग,
Input of process.
will be input of process 2.
Input of second. Input of process.
मैं यहाँ पे ये लिख लेता हूँ input in process 2. अभी उसके बाद मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, आई एम सॉरी, लेकिन आप लोगों को तो लिखना ही पड़ेगा। I will change some of the words. उसके बाद input loss in process 2 will give you input in process 3. फिर this will give you input of process 4, less loss in process 4, and finally this figure will be output from process 4. ये 25% है, ये 20% है, ये 20% है। ये सुनो, जिन लोगों का मैथ्स अच्छा नहीं है, 16 2/3% is 16.66666666. 16.6666% is 1/6 of 100. तो instead of writing 16 2/3%, writing 16 2/3% is same as writing 1/6. Is that okay for everybody? मेरे को बता देना, जिन लोगों का मैथ्स बहुत वीक होता है, मेरे को बहुत डर लगता है उनसे। तुमको 1/6 तो समझ में आ गया? कोई बोला ही नहीं।
Yes, sir.
Thank you.
Sir explain करना है
क्या कि 16 2/3 वाला?
ये वन सिक्स वाला।
गोंचू सुन, 16 2/3 is 16 2/3 percent. Percent मतलब तो आउट ऑफ, अभी तू मैथ्स वाला बंदा बोल। हाँ, 16 2/3% मतलब 16 2/3 आउट ऑफ 100।
हंड्रेड।
तो आप इसको इससे अगर डिवाइड करोगे तो 1/6 आ जाता है ना। तो instead of writing 16 2/3% you can also be writing 1/6। That's okay.
Okay sir.
हाँ, तो 33.33% कैन आल्सो बी रिटन एज, बोल अभी मेरे को हार्ट अटैक मत दे, बोल।
One.
जो बंदे ने वो पहले पूछा तो वही बोलो अभी।
One third.
1/3, थैंक यू, मैं, मैं ही बच गया। सुनो अभी तो इन दिस केस नो 100 के अंदर से 25% निकल जाएगा, बच कितना जाएगा 75। वरना आप कैलसी के ऊपर 16.66666666 वो परसेंटेज वो करते रहना तो आंसर वही आएगा, ठीक है। चलो आगे, इसका 20% बोले तो कितना आ जाएगा 15, तो बच गया 60। 60 का 20% कितना आ जाएगा 12, तो ये आ जाएगा 48। 48 का 1/6 8, तो दिस विल बी 40। अच्छा सब लोग प्लीज मेरे को एक चीज जरा बोलना, all these numbers are in reference to 100, all these numbers are in reference to 100, ठीक है। अभी इन सब में से तुम्हारे पास एक एब्सोल्यूट फिगर है और वो जो एब्सोल्यूट फिगर है वो 40,000 केजीज का है। मेरे को बोलो 40,000 करस्पॉन्ड्स टू व्हाट?
Forty.
40.
Output.
40, तो यहां पे लिख लेना 40,000। सुनो, honestly if you want to know, you can cross multiply with all the numbers, okay, and get each and every figure. Did you understand my statement?
Yes, sir.
Okay, आप लोग चाहो तो आप लोग वो वाला चीज कर सकते हो। शायद कोई और क्वेश्चन के अंदर कभी ऐसा पूछा हो, शायद कोई और क्वेश्चन के अंदर कभी ऐसा वो पूछा हो। Find out what is the input required at each and every stage to get a output of 40,000 in process 4। अगर कभी वैसा पूछा तो, तो एक सेकेंड जरा वो रुकना, प्लीज डोंट राइट, मेरे को ये सब नहीं चाहिए इस क्वेश्चन के लिए। मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो ये वाला फिगर कितना आ जाएगा 1 लाख। अगर कभी उन लोगों ने वो चीज भी पूछा हुआ कि ये बताओ कि हर प्रोसेस के अंदर कितना कितना इनपुट करोगे, मतलब फिर तुमको ये भी चाहिए, आगे कोई और बोलेगा
Put in process.
तुमको ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, और तुमको एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, तुमको ये भी चाहिए, तुमको ये भी चाहिए, तुमको ये भी चाहिए और तुमको ये भी चाहिए। Then you can cross multiply with everything. लेकिन इस क्वेश्चन के अंदर उन लोगों ने सब कुछ नहीं पूछा था, उन लोगों ने सिर्फ मेरे ख्याल से अपने को ये 1 लाख केजीज वाला ही पूछ लिया था, ठीक है। सो दिस इज योर आंसर, यहां पे लिख सकते हो 1 lakh. Now this is your answer over here, ठीक है। Now you all can be doing this particular part, okay. यहां पे अभी लिखो और, सुनो, अगर ऐसा नहीं करना होता तो तुम लोग क्या कर सकते हो, सुनो यहां पे ऐसे जरा लिखना, लेट इनपुट बी वन के जी। सुनो अब मैं क्या करता हूं, ऐसा कोई करता नहीं, बट दैट्स ओके, अपने को वो आंसर ही चाहिए ना। मेरे को बोलो 25% in terms of fraction is how much?
Zero point two five.
नहीं मतलब फ्रैक्शन बोले तो 1/4, 0.25 is still decimals only, okay, तो फ्रैक्शन बोले तो 1/4, ओके।
One four. One four
तो सुन, अगर 1 केजी अंदर डालेगा, लिखना मत, फर्स्ट प्रोसेस के अंदर 1/4 निकल जाएगा। मेरे को बोलो 1/4 निकल जाएगा तो बच कितना जाएगा?
Three four.
3/4। ओके रुको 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 रुको, उसके बाद मेरे को बोलो 20% बोले तो
One by five.
1/5, तो 20% निकल जाएगा, मतलब 1/5 निकल जाएगा, तो बच कितना जाएगा? 4/5। यहां पर भी बच कितना जाएगा? 4/5, और यहां पे 1/6 निकल जाएगा तो बच कितना जाएगा? 5/6। तो इज इट ओके? अगर ऐसा करोगे तो 4 एंड 4 कैंसिल, 5 एंड 5 कैंसिल, उसके बाद यहाँ पे 3 cancels off with 6 leaving 2, 2 cancels off with 4 leaving 2 over here. तो अगर तू 1 केजी अंदर डालेगा ना तो तेरा आउटपुट कितना आएगा? 2/5। ओके, 2/5 कैल्सी के ऊपर जरा करो, 0.4 केजीज हो जाता है। बस माय जॉब इज डन। अगर आउटपुट इन प्रोसेस 4, अगर आउटपुट इन प्रोसेस 4 आपको 0.4 केजीज का चाहिए तो आपको इनपुट इन प्रोसेस 1 कितना डालना पड़ेगा? 1 केजी। अगर आपको ये वाला चीज 40,000 चाहिए तो आपको इनपुट कितना डालना पड़ेगा? 1 लाख kgs. Is this method okay?
Yes sir.
Okay, you all can copy down this.
Sir हम कोई भी मेथड फॉलो कर सकते हैं ना?
Yes, that is your call. लिखो, हो जाए तो मेरे को बता देना प्लीज।
हम्म।
Done sir.
चलो सुनो मेरी बात, अभी ये लास्ट मेथड ये मेरा मेथड है, ठीक है, ये ऑल्दो ये वाला भी मेथड वो मेरे था, लेकिन ठीक है चलो। इस लास्ट मेथड के ना मैं कुछ कंप्यूट नहीं करूँगा, डायरेक्टली बस आंसर ही लिख दूँगा, लेकिन उसके लिए तुमको थोड़ा बहुत सोचना पड़ेगा। देखो तुमको आउटपुट इन पी वन चाहिए, ठीक है, मैं आउटपुट फ्रॉम पी फोर से स्टार्ट करता हूं, वो कितना है फोर्टी थाउजेंड की चीज। देखो अभी एक लाइन बोलता है, although that line we all have implemented वो बिफोर, लेकिन अभी रिवर्स करके बोल रहा हूं। अगर आप प्रोसेस फोर के अंदर कुछ भी मटेरियल डालोगे तो वन सिक्स्थ लूज हो जाएगा, तो आउटपुट फाइव सिक्स्थ आएगा। पहले ये चीज वो मानते हो,
Yes sir. Yes sir.
ठीक है। अभी this is the output only, this is that five sixth part, you want original one वाला पार्ट। तुमको समझा जो मैंने बोला?
हाँ सर, हाँ सर।
बस अगर किसी को फिर भी नहीं समझा, मैं ऐसा छोटा छोटा लिखकर बोल सकता हूं। अगर तूने प्रोसेस फोर के अंदर एक किलो डाला तो प्रोसेस फोर के अंदर आउटपुट फाइव सिक्स आएगा। तो अगर तेरे को फोर्टी थाउजेंड चाहिए तो ये वाला फिगर मेरे को बोलो कैल्सी के ऊपर, तुम लोग कंप्यूट मत करना, मेरे को बोलो कैल्सी के ऊपर ये वाला फिगर तो कैसे कंप्यूट होगा? Forty thousand into one divided by five by six. Is that okay?
Yes sir.
Can we say dividing by five by six is also multiplying by six by five? No?
Yes sir.
ठीक है, तो अब देखो मैं एक लाइन के अंदर आंसर कैसे लेके आता हूं। Forty thousand into six by five, कैल्सी के ऊपर मत करो, मेरे को बोलो लेकिन forty thousand into six by five will give me what? मेरे को वर्ड्स बोलना, वर्ड्स बोलना।
Input in process four.
Input in process four. अभी हम लोग रिवर्स जाते रहेंगे। मेरे को बोलो प्रोसेस थ्री के अंदर परसेंटेज ऑफ लॉस कितना था?
Twenty percent.
Twenty percent. Twenty percent बोले तो वन फिफ्थ था, मतलब आउटपुट कितना आएगा? फोर फिफ्थ, मतलब this figure itself is four fifth. तो आपको इनपुट कितना करना पड़ेगा? इंटू फाइव बाय फोर। अरे तुमको समझा?
नहीं समझा।
आगे तो आगे फिर दो और चीजें बोलो ना, फिर दो और चीजें बोलो ना, फिर एक और बार इंटू फाइव बाय फोर, एक आखिरी बार चीज बोलो।
एक और बार five by six by five. Four by three.
अभी हम लोग रिवर्स जा रहे हैं बेटा, प्रोसेस थ्री के बाद प्रोसेस टू, प्रोसेस टू के बाद प्रोसेस वन, क्या आ जाएगा?
Four by
फोर बाई थ्री।
four by two.
ये कैल्सी के ऊपर अगर ज्यादा मेहनत नहीं करना है तो ऐसा कैल्सी के ऊपर कर लेना, forty thousand into six into five into five into four divided by five divide by four divide by four divide by three. ये वाला आंसर वर्कआउट करके देख लेना, डायरेक्टली वन लाख आ जाएगा। ठीक है, एग्जाम्स के अंदर ऐसा भी एक लाइन के अंदर करोगे तो चलेगा, बहुत कम लोग को ये वाला चीज समझ में आता है, लेकिन अगर आता है your job is good, it is faster, it is better. तुम लोग स्टार्ट करो, you copy down this.
Sir MU वाला मेथड यूज कर सकते हैं डायरेक्ट कैलकुलेटर में?
करना बेटा चलेगा, लेकिन कैलकुलेशन मतलब ये तो दिखाना पड़ेगा, मतलब we can not write down a statement on my कैलसी this answer came. हाँ हाँ
ओके।
और मतलब वर्किंग नोट में कोई एक, अ, मेथड देखेंगे चलेगा ना?
हाँ हाँ हाँ, चलो सुनो मेरी बात, देखो your this work is also done, ठीक है। अभी before I do the next one, okay, एक छोटा सा एग्जांपल सुनो। अभी मेरे को ना ग्रेप का जो शेक होता है, ग्रेप्स का, वो अंगूर का, बहुत अच्छा लगता है, ठीक है। अभी मैंने सोचा कि मैं एक ग्रेप शेक पिएगा, ठीक है। अभी उसके लिए ग्रेप्स भी चाहिए, अंगूर भी चाहिए। मैं मार्केट गया, अंगूर लेके आया। मार्केट के अंदर अंगूर कॉस्ट सिक्सटी रुपीज पर केजी। मेरे को एक ग्लास बनाने के लिए, मेरे को एक ग्लास बनाने के लिए, ध्यान से सुनना मेरी बात, दो चीजों की जरूरत पड़ती है, एक तो ग्रेप्स की और एक मिल्क की, ठीक है, और किसी चीज की कोई जरूरत नहीं। जो दूध का रेट है मार्केट के अंदर, से इट इज एट्टी रुपीज, नहीं वो पेट्रोल का है, एक सेकेंड, तो सिक्सटी रुपीज पर लीटर, नहीं तो seventy rupees I will make it, ताकि वो कंफ्यूज ना हो, ठीक है, तो सेवेंटी रुपीज पर लीटर, चलो ठीक है। अभी जब एक glass, one glass of grape shake मैं बनाता हूं ना, तो मेरे को आधा किलो अंगूर लगता है और मेरे को तीन सौ एम एल का यहां पर दूध लगता है, ठीक है। Assuming any other cost is of no use, like the electricity cost, okay, या फिर सपोज कोई चीनी वगैरह डालेगा, all those things are of no use, okay. मेरे को बोलो कि मेरा एक ग्लास बनाने का खर्चा कितना होएगा,
48,
देखो एक बार,
51,
हम्म, फिफ्टी वन।
51.
तो ऑब्वियसली क्योंकि I want cost of one glass, ठीक है, एक ग्लास बनाने के लिए ग्रेप्स जाएंगे, अंगूर जाएगा और उसके बाद मिल्क जाएगा, ठीक है। मैं एक ग्लास जब बनाता हूं तो आधा किलो अंगूर चला जाता है, that cost sixty rupees पर KG here, okay. So therefore in this particular case जो मेरा ग्रेप्स का कॉस्ट जाएगा that will be thirty rupees, जो दूध का कॉस्ट जाएगा that will be three hundred M L is point three litre. Is that okay for everybody?
Yes sir.
Ujjwal, मैंने बोला इलेक्ट्रिसिटी को भूल जाओ, मैंने बोला वो वाले words. Into in this particular case यहां पर rupees seventy, so therefore this figure will be कितना, ट्वेंटी वन, आंसर आ जाएगा फिफ्टी वन, ठीक है। अभी ये वाला एग्जांपल मैं क्यों दिया, लेट्स रीड फर्दर, शायद कुछ ना कुछ तो ताल्लुक होएगा। ओके, पढ़ते हैं।
अच्छा, this line I am reading again. If the end product at the end of process 4 is 40,000 kgs, ठीक है, what is the quantity of raw material required to be fed at the beginning of process 1? वो तो 1 लाख का ही आंसर है। And the cost of the same at rupees 4 per kg. तो हम लोग 1 लाख किलो ऑफ रॉ मटेरियल खरीद के भी तो लाएंगे। रॉ मटेरियल कॉस्ट कितना रुपीस बेटा? 4। सो देयरफॉर 1 लाख इंटू 4, आंसर कितना आ जाएगा? 4 लैक्स। ओके, तो 4 लैक्स इज ओके।
Yes sir.
तो पहले हम लोग 4 लाख रुपीस वाला जो आंसर है ना वो लिख देते हैं, उसके बाद देखते हैं कि मैंने ये वाला एग्जांपल क्यों दिया रहेगा। अभी उसका कोई रेलेवेंस नहीं आया, लेकिन थोड़ी देर के बाद शायद इस या नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आ जाए। तो यहां पे लिख के रखना, raw material cost for 1 lakh kgs is equal to 1 lakh into rupees 4 is equal to rupees 4 lakhs.
Done sir.
सुनो, अभी क्वेश्चन एक्चुअली यहां पर कुछ नहीं था, शायद ये वाले पार्ट के ना तुमको कोई दिक्कत हो। Find also the effect of increase और decrease in the material cost of the end product for variation of every rupee in the cost of raw material. वो लोग क्या बोलते हैं कि अगर रॉ मटेरियल कॉस्ट तुम्हारा, अगर रॉ मटेरियल कॉस्ट तुम्हारा एक रुपए से बढ़ता है या कम हो जाता है for variation of every rupee. तो देखो, find also the effect of increase और decrease in the material cost of the end product for variation of every rupee in the cost of raw material. एक सेकंड, सुनो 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 सुनो, मेरे को तुम लोग इतना चीज जरा सोच समझ के बोलना। करंटली, करंटली मेरा रॉ मटेरियल का खर्चा हो रहा है 4 लाख रुपीस का, हम लोगों ने कंप्यूट किया। मेरे को बोलो कितना केजीज बनाने के लिए, कितना केजीज ऑफ Output बनाने के लिए, बोलो
Forty thousand. Forty thousand.
फॉर 40,000। याद रखना तुम्हारा जो आउटपुट निकला ना वो तो 40,000 ही था, तो 40,000 के लिए मेरा 4 लाख रुपए का खर्चा हो रहा है। So if somebody ever asked me what is your raw material cost for every unit of your output, so that particular figure will be 4 lakhs divided by 40,000 kgs. Okay, so therefore that will work out to rupees 10 per kg. एक मिनट मेरे को जरा बोलो इस क्वेश्चन के अंदर what is rupees 4 पर केजी? पहले मेरे को ये तो समझाओ, ये 4 रुपीस पर केजी क्या है?
मैं मार्केट जाके रॉ मटेरियल खरीदता हूं, उसका कॉस्ट 4 रुपए है, लेकिन ये 4 रुपया मेरे प्रोडक्ट के अंदर भी तो जाता है, तो टोटली मेरा खर्चा 4 लाख रुपए का होता है।
Cost of raw
लेकिन 4 लाख रुपए का खर्चा करके 1 लाख केजीज ऑफ आउटपुट नहीं निकलता। कितना आउटपुट निकलता है? 40,000। So therefore 4 lakhs divided by 40,000 will give me material cost in my 1 unit of output.
forty thousand.
Is this language okay? Material cost in 1 unit of my output. Is this language okay?
Yes.
तो एक काम जरा करो, तो इधर आओ अभी on the next line, you all write down please, लिखो material cost per unit of output. तो 4 lakhs divided by 40,000, ये वाला फिगर आ जाएगा रुपीस 10 पर केजी। सुनो अभी हम लोगों ने क्या बोला, अगर ये वाला फिगर 1 रुपी से बढ़ता है, अगर मटेरियल कॉस्ट 1 रुपए से बढ़ता है, तो तेरा ये वाला कॉस्ट कैसे चेंज होगा। एक बार मैं ये वाला पार्ट फिर से पढ़ता हूं। Find out the effect of increase और decrease in material cost of the end product, बोले तो ये वाला फिगर। आगे जरा देखो, for variation of every rupee in the cost of raw material. तो अगर आपका ये वाला फिगर 1 रुपए से चेंज होता है, ये 4 रुपए वाला फिगर, तो आपकी ये वाली फिगर कितने से चेंज होगी? तुमको क्वेश्चन समझ में आ गया?
Yes, sir.
ठीक है, तो हम लोग वही वाला काम बस वो करने वाला है। अ, आगोश वो बराबर है, तो लिखो जरा please, if raw material cost rises by rupee 1, Shridhar वो करेक्ट है, that is becomes rupees 5, that is becomes rupees 5। ठीक है, अगर ऐसा होगा तो एक minute, this cost will become कितना, 5 लैक्स। तो यहां पे लिखना raw, raw material cost 1 lakh into 5 will be rupees 5 lakhs. ये वाला कॉस्ट देखो अभी कितना आ जाएगा, material cost per unit of output. तो this figure will be 5 lakhs divided by 40,000। सब लोगों ने मेरे को आंसर ऑलरेडी बोल दिया है 12.5।
12.5.
तो अगर वो वाला फिगर, वो वाला फिगर अगर एक रुपए से बढ़ा ना बेटा, तो तेरा ये वाला जो फिगर है वो कितने से बढ़ गया, 2.5 से। Therefore increase in material cost per unit of output is equal to 12.5 minus 10 is equal to 2.5. सुनो अभी आप लोग क्या करोगे, this is one thing that I have done, लेकिन उन लोगों ने क्या बोला था, इंक्रीज और डिक्रीज। मैंने इंक्रीज वाला पार्ट कर दिया, तुम लोग डिक्रीज वाला पार्ट कर लेना, तुम्हारा फाइनल आंसर फिर भी 2.5 ही रहेगा, ओके। लेकिन तुम लोग स्टार्ट करो, तुमको वो वाला चीज लिखकर वो दिखाना पड़ेगा। तो ये वाला जो काम है एक और बार करो, लेकिन यहाँ पे इंक्रीज के बदले में डिक्रीज हो जाएगा। तो पहले 4 रुपया था, अभी 3 रुपीज हो गया, ठीक है। तुम लोग स्टार्ट करो और खत्म करो, exactly the same particular thing, only answer भी सेम ही आएगा, लेकिन सामने वो बोला हुआ है इंक्रीज डिक्रीज, वो दोनों के लिए वो करके बताओ। You all start, you all finish. यहां पे तो राइजेस के बदले में फॉल्स आ जाएगा, that is becomes rupees 3। मैं इसको बाद में I write in blue over here, blue वाला part I will complete in just a while, but you all finish.
Sir हम लोग ऐसा भी तो लिख सकते हैं ना कि वेरिएशन एकदम इक्वल प्रोपोर्शन में है तो चेंज भी इक्वल प्रोपोर्शन में ही होगा।
हाँ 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 हाँ, दैट्स ओके। क्या है, to explain that will sometime become more complicated, इसलिए it is better to be showing it, तो और कुछ नहीं है। और वो वाला टू, 2.5 भी मैं तेरे को डायरेक्टली वो बता ही सकता हूँ, लेकिन क्या है, to explain all those things become slightly tough. 100 upon 40 करोगे तो 2.5 ही आता है, तो ऑलवेज दैट प्रपोर्शन वो 2.5 ही आएगा वैसे, ठीक है। But then to explain those things become bit tough in exams, तो that's why we just solve it and get the answer.
Okay sir.
Done sir.
हम्म, वहां पे आंसर, वहां पे आंसर 7.5 आ जाएगा।
Done sir.
हाँ बस एक second. This becomes 3 lakhs, this becomes 3 lakhs, this becomes 7.5. पहले 10 था, अभी 7.5 हो गया, तो फॉल विल बी 2.5। ठीक है, चलो सुनो, अभी ये क्वेश्चन मैंने इसलिए किया तो ऑनेस्टली एग्जाम्स के अंदर शायद ये वाला क्वेश्चन आए, लेकिन ये वाला क्वेश्चन आ जाए, ठीक है, तो इसलिए I just gave you all a easier version, okay, of that particular question. तो let's do the better version, okay, question number 7 and super best version I have reserve as a homework in question number 8, okay. तो स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 7 से। इसके अंदर अगर तुम लोग शॉर्ट्स एक बार क्वेश्चन पढ़ने के बाद वो पढ़ लोगे, that will be good for you, that will act as some hint, क्योंकि I want you all to be trying this question, ठीक है। पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। An article passes through 3 successive operations from the raw material to the finished product stage. पिछली बार 4 थे, इस बार 3 है। The following data are available from the production records. Operation 1 मतलब process 1, operation 2, operation 3, input, rejected, उसके बाद output, ठीक है। सिर्फ पार्ट 1 करेंगे और कुछ नहीं। Determine the input required to be introduced in the first operation in number of kgs. In order to obtain output of 100 kgs after the last operation. तो अगर तुमको लास्ट ऑपरेशन के बाद कितने का आउटपुट चाहिए, 100, तो आपको इनपुट कितना करना पड़ेगा। Almost similar to your last question, okay. अगर कुछ भी हिंट है वो मैंने नीचे दे के रखा हुआ है, अगर तुमको कुछ भी डाउट है, क्योंकि तुमको कुछ ना कुछ डाउट आएगा, उसका आंसर नीचे शॉर्ट्स के अंदर है वैसे, ठीक है। मैं तुमको 4 मिनट दे रहा हूं, if you can get me the answer very good job, okay. Try 4 minute के अंदर मेरे को आंसर दो। थोड़ा सा टाइम जाएगा and take that time, okay, you will have to be thinking many things. मैं तुमको 4 मिनट अब देता हूं।
साक्षी वो गलत है, शायद आपका राउंडिंग ऑफ का पंगा हो। तने करेक्ट है, तनीषा करेक्ट है, रमांशु करेक्ट है, देव गलत है, शायद राउंडिंग ऑफ का पंगा हो देव थोड़ा सा। डेसिमल्स के अंदर करना तो दिक्कत नहीं आएगा। प्रथम बेटा अपने को ना सिर्फ 100 केजीज का आउटपुट चाहिए, तो आंसर 1 लाख वगैरह के अंदर नहीं आएगा। साक्षी करेक्ट है वो। आगोश शायद राउंडिंग ऑफ का पंगा हो आपका। ध्रुव करेक्ट है। आई थिंक मेरे हिंट्स काम में तो आए रहेंगे इधर। हर्षी अपने को 100 किलो का आउटपुट चाहिए बेटा बस। कुणाल गलत है। हर चीज ना फ्रैक्शंस में रखा करो, जॉब बिकम्स वेरी इजी। प्रथम वो गलत है। 1 4 3 4 ऐसा रखा करो, कभी गलत नहीं आता। वत्सल करेक्ट है वो। श्रीधर डिवाइड बाय 100 कर बेटा, तूने परसेंटेज लिया लेकिन तू इंटू, तू सोच ले, तेरे को समझ में आ जाएगा। महक गलत है वो, श्रीधर करेक्ट है अभी। चलो सुनो, स्टार्ट कर लेते हैं। देखो आयुष गलत है, शायद वो राउंडिंग ऑफ का पंगा होएगा। सुनो आ, देखो एक ऑब्वियस क्वेश्चन जो मैंने यहां पर शायद आंसर करके रखा हुआ है, ठीक है। सबसे पहले कोई ऐसा बोल सकता है अपने को, क्रीशा वो गलत है। इनपुट 60 सर रिजेक्टेड 20 तो आउटपुट 40। सर नेक्स्ट प्रोसेस का इनपुट 40 होना चाहिए था। ऑब्वियसली कोई ऐसा पूछ सकता है, पूछना भी चाहिए, मैंने भी खुद ब खुद बहुत सोचा था। अगर ऐसा है तो इसका शायद एक ही जस्टिफिकेशन होगा दैट ये डेटा, ये डेटा, ये डेटा अलग-अलग पीरियड्स का होगा, तो जरूरी नहीं है कि सेम पीरियड का ही हो, क्योंकि अगर सेम पीरियड का होता तो इसका आउटपुट और इसका इनपुट मैच होना चाहिए था। कोई बोलता सर फिर ये वाला डेटा ऐसे क्यों दिया, ताकि आप लोग वो वाले लॉस निकाल सको जो पिछले क्वेश्चन के अंदर दिए हुए थे, जो पिछले क्वेश्चन के अंदर जो परसेंटेज ऑफ लॉस वगैरह वो दिया हुआ था, इस क्वेश्चन के अंदर वो वाली चीजें अपने पास नहीं है, लेकिन हम लोग ये डेटा से वो वाली चीजें निकाल लेंगे। एग्जाम्पल, अगर आप 60,000 अंदर डालते हो, प्लीज मेरे को वो, अ, बोलना है, स्पेशली जिन लोगों का आंसर वो नहीं आया था, तो इन दिस केस 60,000 के अंदर से 20,000 is lost. 20,000 upon 60,000 is how much fraction, fraction, fraction.
It is 1/3. Okay, in instead of saying that, I'll tell you a better way. I'll do this upon this directly. 40,000, एक second. Uh, 40,000 upon 60,000 will become कितना? 2/3. Okay, सबको 2/3 समझ में आ गया? Same way 60,000 upon 66,000. कोई मैथ्स वाला बंदा मेरे को वो बता सकता है? 60 upon 66. 60 upon 66 will become 10 by 11, no? And apart from that 40 upon 48, मेरे ख्याल से दोनों 8 से डिवाइड हो जाएंगे, so therefore this will become 5/6. बस once you find out these, it is almost same as your previous question. ठीक है, मैं सबसे पहले ना लॉस वगैरह, loss as a fraction of this मैं निकाल ही नहीं रहा हूं। I directly try to find out output upon input. In fact our job will be far faster. Okay, तो एक काम जरा करो, यू ऑल राइट डाउन, लिखो क्वेश्चन 7, लिखो आउटपुट फ्रॉम प्रोसेस 1। श्रीधर महेश्वरी वो करेक्ट है, नेहा गलत है। सुनो, तो 40,000 अपॉन 60,000, मैं कैलसी यूज ही नहीं करता ये सब चीजों के अंदर। I will simply write down 2/3। Process 2, uh, 60,000 upon 66,000, 10 by 11। Process 3, यहाँ पे 1 2 3 ना मेरे को ये वाले नंबर यूज करने चाहिए थे, sorry it doesn't much matter but that's okay. तो this will be 40,000 upon 48,000, this is 5/6। अच्छा, एग्जाम के ना एक चीज हमेशा किया करो बेटा, अगर दो पार्ट है ना इधर लेबल किया करो पार्ट 1, अगर कभी भूल जाओ तो ना और तुमको लगे बहुत दिक्कत वाली बात है, फिर एक बार टुवर्ड्स द एंड ना just write down like this answer, part 1 final answer, part 2 तो फाइनल आंसर, ओके, ताकि दैट कंफ्यूजन इज लॉस्ट। ट्राई किया करो to label all the parts. अगर कभी वो भूल जाओ या फिर आंसर का फॉर्मेट नहीं स्ट्राइक हो रहा है कि अलग-अलग वो कैसे करने का, in and just present the summary of the answers, ठीक है। अभी तक हम लोग पार्ट 1 पर ही हैं। अब यहां पे जरा लिखो इनपुट इन प्रोसेस 1। एक काम जरा करना, यहां पे हर एक जगह पे आगे लिखना 2/3 ऑफ इनपुट, 10/12 ऑफ इनपुट, 5/6 ऑफ इनपुट।
सुनो, अभी अपना पोपट मत करवाना, मेरे को बराबर से बोलना। I am trying to solve the question by this last method of mine, जो मैंने आपको पिछले क्वेश्चन के अंदर वो बताया था, जो ये वाला मेथड है, ठीक है। मैं डायरेक्टली अभी काम बस वो करके I directly figure out the answer only. मेरे को प्रोसेस 3 के एंड में कितना केजीज चाहिए बेटा? 100 केजीज। मेरे को आगे 3 फ्रैक्शन तो सब लोग बोलो, 3 फ्रैक्शन तो सब लोग बोलो।
Three by two, eleven upon ten into six upon five.
3 by 2, I will better go reverse only, okay, क्योंकि I am starting with the end, okay. तो इनटू, तो मैं सबसे पहले क्या करूं,
Six by five.
6 बाई 5, उसके बाद 11 बाई 10, उसके बाद 3 बाई 2।
Eleven by ten. Three by two.
अगर कभी डर लगता है ये वाला चीजें हम लोग, अ, ओरली सॉल्व नहीं कर सकते, it's very simple, 100 into 6 into 11 into 3, you take your calci and you do it, divided by 5 divided by 10 divided by 2, answer 198 kgs. चलो सुनो, ये वाला जो काम है तुम्हारा हो गया। अभी ना I want that you become good in this because that is the problem that most of the people face in exams. Understanding कि सम ने क्या पूछा हुआ है। पार्ट 2 पढ़ो, मैंने वो ग्रेप जूस वाला एग्जाम्पल शायद इसी पार्ट के लिए दिया था। आराम से पढ़ना, देखना सम क्या बोलता है and try to figure out the answer. Try करना पार्ट 2, आंसर आ जाए मेरे को प्राइवेट चैट के ऊपर भेजो। थोड़ा सा टाइम लगेगा टू अंडरस्टैंड कि सम ने क्या पूछा है। तनीषा वो करेक्ट है बेटा, बोलो। साक्षी गलत है, विजित गलत है।
अ, नेहा कैलकुलेशन ऑलमोस्ट ठीक है, पूरा ठीक नहीं है। याद रखना उन लोगों ने आपको 100 केजीज का कॉस्ट नहीं बोला, ध्यान से सम पढ़ा करो। नेहा उन लोगों ने इतना चीज का कॉस्ट नहीं पूछा। आगोश करेक्ट है। कुशाल देख उन लोगों ने क्या पूछा है बेटा, आप लोगों ने एक बेसिक गलती किया है। तने बेसिक गलती किया है, बेसिक गलती। महक करेक्ट है वो। ध्रुव गलत है, नेहा गलत है। वत्सल ध्यान से सम पढ़ो, एक बेसिक गलती किया है। श्रीधर गलत, जय गलत। चलो सुनो मेरी बात, देखो मैं पहले एक बार सम पढ़ देता हूं। Calculate the raw material, cost of raw material required to produce one piece of finished product. बोलो क्या बोलता है, एक पीस ऑफ फिनिश गुड्स बनाने के लिए, पहले मेरे को जरा बोलो फिनिश गुड्स कौन से प्रोसेस से बाहर आता है? प्रोसेस थर्ड से, ठीक है। Calculate the cost of raw material required to produce one piece of finished goods. Thank you. Given the following information, weight of finished piece is 0.1 kg and price of raw material is rupees 20 per kg. चलो ठीक है, आप लोग रॉ मटेरियल खरीद के लेके आओगे एट व्हाट रेट 20 पर केजी। सुनो, आप लोगों ने ये वाला जो डेटा कंप्यूट किया है ना, पहले मेरे को सोच समझ के बोलना, this data is for what level of output, पहले मेरे को वो बताओ।
हंड्रेड
दिस इज फॉर 100 केजी। तो आप यहां पे लिख के रखो raw material cost for 100 kgs of output. अगर 100 केजीज ऑफ आउटपुट चाहिए तो आपको 198 किलो तो अंदर डालना पड़ेगा, मार्केट से खरीद के लेके आओ एट व्हाट रेट 20। So therefore this particular figure will be 3960, although that's not your answer. अच्छा ध्यान से सुनना जरा please. Raw material cost is 3960 for, सब लोग हमें को एक नंबर बोलो, for what level of output, मैं सेकंड टाइम पूछ रहा हूं, for what level of output 100 kgs. लेकिन जब आप प्रोडक्ट को बेचते हो ना, आप 100 किलो का एक यूनिट नहीं बेचते हो, आप लोग क्या करते हो, अपने आउटपुट को ना आप छोटे-छोटे पैकेट्स बना के बेचते हो, और एक पैकेट के अंदर मैं कितना प्रोडक्ट का वेट डालता हूं, बोलो बोलो बोलो,
Zero point one
0.1 केजी। तो मेरा जो एक यूनिट ऑफ फिनिश गुड्स है उसका वेट 100 ग्राम है। एक मिनट सबको समझा, 100 ग्राम इज 0.1 केजीज।
Yes sir.
Okay, so therefore in this case 0.1 kg in this case उसका रॉ मटेरियल कॉस्ट कितना हो जाएगा? सो 3960 into 0.1 divided by 100, ये वाला आंसर आ जाता है 3.96।
Three point nine six.
ये लिख लो। अच्छा सुनो, तुम्हारा जो ये वाला काम है this is all together done, ठीक है, whatever we had to be doing, ये वाला जो अपना काम है ये हो गया, ठीक है। दो चीजें मैंने शॉर्ट्स के अंदर वो लिखी हुई हैं, शायद आई थिंक आप लोगों ने वो वाली चीजें ऑलरेडी पढ़ ली होंगी। Output of one process should match with the input in the next process. If it is not matching, these three data must be of three different periods. Okay, secondly, this data is given so that you can compute loss in each process. Although हम लोग ये वाला भी चीज निकाल सकते थे, but we, I think we all, uh, directly did a better job only. We all, uh, directly did this upon this. तो अपना काम in fact थोड़ा सा जल्दी हो गया, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 7 के ऊपर क्वेश्चन नंबर 8 है, बट फार अ टफर वर्जन। वो समझना मुश्किल है, सॉल्व करना भी मुश्किल है, but there are some question that I wanted कि वो डिफिकल्ट ही हो ताकि your brains are getting use, ठीक है। सुनो, अभी हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 करने वाले हैं। अभी जो मैं इस क्वेश्चन के अंदर करूंगा, मेरी बात ध्यान से सुनना जरा, ये आप लोग इस क्वेश्चन के लिए, अ, सुनना समझना बहुत अच्छा लगेगा। इसके बाद वाला क्वेश्चन इसी का एक्सटेंशन है इन homework सेक्शन, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो कंसेप्ट है भूल जाना, at least for the rest part of the chapter. Exam के अंदर शायद काम, काम में आ जाए। ये वाला क्वेश्चन जो है ना, ये लोग वंस इन अराउंड 2 या 3 इयर्स पूछ लेता है इन Process Costing. ओके, अभी ये वाली चीज किस चीज के लिए है? अच्छा, अ, मेरे को वैसे जरा बोलना, तुम्हारा अकाउंट्स के चैप्टर के अंदर, अकाउंट्स के अंदर डिपार्टमेंटल अकाउंट्स हुआ है? डिपार्टमेंटल अकाउंट्स ऐसा कोई चैप्टर का कभी नाम सुना आज तक?
Yes sir.
ठीक है, चलो अगर नहीं हुआ है, so once I will be explaining, you can explain to your professor also कि sir this is how it should work.
नहीं सर।
Okay, जो भी तुम लोग कभी भी डिपार्टमेंटल अकाउंट्स के, के अंदर करोगे, all those things I try to be doing over here, ठीक है, but might be in the most logical manner. Okay, सुनो जरा प्लीज ध्यान से।
बराबर से सुनना प्लीज। अभी ये चीज क्या है, अगेन आई एम सेइंग ये दो क्वेश्चंस हैं, एक क्लास वर्क एक homework. ओके, वो मेरे साथ करना, मतलब जो क्लास वर्क वाला है, जो homework वाला है, दैट यू ऑल डू, उसके बाद भूल जाना इस कंसेप्ट को। Then we will revive this concept in CA FINAL. एक चैप्टर आएगा called as transfer pricing in final से, one of the most important topics जो इसी का इलोंगेटेड वर्जन है, ठीक है। आ, अभी ये वाली चीज क्या है, देखो हम लोगों ने आज तक जितने भी क्वेश्चंस किए इन Process Costing, ये अपना शायद थर्ड लेक्चर ही है, हम लोग हमेशा एक काम करते थे, जरा याद तो करना ना, process one transfers the goods to process two, always at, बोलो कॉस्ट।
Normal.
कॉस्ट बोले तो नॉर्मल कॉस्ट, ठीक है। और उसका फंडा बहुत सिंपल है। इनफैक्ट तुम लोग को याद होगा एक क्वेश्चन करने तो सेलिंग प्राइस भी दिया हुआ था, मैंने तुमको स्पेसिफिकली बोला था सेलिंग प्राइस नहीं करने का, वो तो जब भी सेल्स निकाल रहे हो वो तो तभी काम में आएगा। You all remember that question?
Yes sir.
ठीक है।
Yes sir.
अभी in this case no, P1 transfers everything to P2 at cost, P2 transfers to P3 always at cost, P3 even transfers to finished goods always at cost only. And that funda basically emerges from one thing, and that is you cannot make profit by selling to yourself. Okay. Example के तौर पे एक सिंपल चीज है, अभी आई ओन वन हाउस, ठीक है। सपोज वो वाला जो फ्लैट है, सपोज वो 2 करोड़ का है, ठीक है। मैंने पप्पा को बोला, पप्पा ये वाला फ्लैट ना मैं आपको 3 करोड़ में बेचता हूं। पप्पा बोलता ठीक है। मैंने सोचा मेरे को 1 करोड़ का प्रॉफिट होएगा, तो डैडी ने मुझसे 3 करोड़ में खरीद लिया। फिर पप्पा को एक आइडिया आया, पप्पा बोलता है सेम फ्लैट में देखो 4 करोड़ में बेचूं। मैंने बोला तो बेचो। बोलते मेरे को 1 करोड़ का प्रॉफिट आएगा, मेरे को 4 करोड़ के अंदर ही सोल्ड इट। तो अगेन आई टोल्ड पप्पा मैं आपको 5 करोड़ में बेचूं। ओके, मेरे को जरा बोलो, हम लोगों ने ऐसा किया, अपने को कुछ प्रॉफिट होएगा इन लाइफ?
नहीं सर।
हाँ, If I ever ask you क्यों नहीं होगा, you tell me that no, क्यों नहीं होगा?
No sir. जो प्रॉफिट मिला वो अगले साल दे दिया।
Obviously you are selling to yourself only, no? I and my father is almost like one single person, we are a family, okay? So obviously that profit will remain within the company, no? तुमको समझा जो मैं बोलूं, you cannot make profit by selling to yourself ना यार, वो कॉमन सेंस चीज है, ओके? हाँ, अगर मेरे डैडी का मुझसे बहुत झगड़ा हो चुका है, ओके, और उसके बाद माय डैड टोल्ड मेरा कोई भी हिस्सा ऑफ प्रॉपर्टी तेरे को नहीं मिलेगा, आई टोल्ड डैड मेरे को नहीं चाहिए, okay. If I and he are two different people, then in that case if I sell, I will be making a profit. So एक simple चीज है, a company gets profit when it sells to outside people. Is this language clear?
Yes sir.
वरना प्रॉफिट तो कैसे आएगा यार। तो इनफैक्ट तुम लोग अगर वो ऐसा काम वो करेगा, हम लोग स्टैम्प ड्यूटी दे दे के तो सब लोग भिखारी तो बन ही जाएगा ना यार। Okay, so you don't make profit by selling to yourself, that is a simple concept. So how can P1 transfer anything to P2 at profit? You can't do that, you can't do that. Okay, so till now we have had one single concept that P1 is always called as a cost center. Cost center मतलब क्या होता है कि P1 will always transfer to P2 at cost only, that's it. Okay, there is nothing else that can happen. There is nothing else that can happen. You will transfer at cost only. Okay. अभी इसके अंदर एक प्रॉब्लम है, क्या हो जाता है जरा सोचो ना। P1 वाला मेरा जो प्रोसेस था ना, उसका एक मैनेजर है, ठीक है, उसका एक मैनेजर है। अभी मैनेजर्स का साल के एंड में ना मेरे को परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन करना पड़ता है। तुमको ये वर्ड समझ में आता है, परफॉर्मेंस इवैल्यूएशन? मतलब मेरे को ये जानने का है is that guy a good person और अ बैड पर्सन, नॉट तो नेचर वाइज, हाँ, all those things I am not interested. Okay, मतलब is he a good employee और bad employee. Now how do I जज that P1 is a good manager और नॉट? तो यूजुअली अगर ये वाला डिपार्टमेंट कॉस्ट सेंटर होएगा ना, आई विल जज this department based upon cost. ठीक, कॉस्ट मतलब I will try to be thinking कि इस बंदे का कॉस्ट कितना होना चाहिए था और इस बंदे का इन रियलिटी कॉस्ट कितना हुआ। बिकॉज याद रखना P1, P2, P3 बेटा these all factories. Factories are responsible to produce, they are not responsible to sell. Okay, sales is done by the marketing departments, they all sell to the customer. तो फैक्ट्रीज को जज करने का एक ही तरीका होता है that have they saved the cost और नॉट। तो मैंने मेरे P1 मैनेजर को, मैं उस बंदे से बात कैसे करता हूं, मैं उस बंदे से ऐसे बात करूंगा, भाई देख मैं तेरे को बोलता हूं कि तेरा खर्चा इतना होना चाहिए, बोलता साहब ठीक है। मैंने उसको एक और चीज बोला, अगर साल के एंड में पता चला कि तेरा इससे खर्चा कम हुआ है, मतलब you have saved cost for the company, if you have saved cost, जितना भी तू पैसा बचाएगा ना, से उसका 10% will be your bonus. Has everybody तो understood this? These are bonus schemes. These are the bonus schemes that we give to our managers. Okay, and these are there in every organization. In every organization there are schemes, schemes like this. So cost centers ko, how do you give them incentives? We give them incentives in a very simple way. Whatever will be your savings, उसका एक percentage we will give you as bonus. Okay, मेरे को जरा बोलो, अगर तुम लोग प्रोसेस 1 का मैनेजर है और अगर मैंने तुमको कुछ ऐसा बोला, जिंदगी भर तेरे दिमाग के अंदर क्या चीज चलता रहेगा? बोलो।
सर मेरे को पैसा बचाने का है सर, ओके, मेरे को पैसा बचाने का है सर, कॉस्ट कम होएगा तो मेरा बोनस बढ़ेगा, बराबर है। लेकिन ना organisations don't do good like this, क्योंकि देन ना एवरी मैनेजर बिकम्स चिंदी, okay, they all try to be thinking कि यार पैसा बचाओ पैसा बचाओ पैसे, but organisations don't grow like this. It's a very simple concept, जब तक पैसे का खर्चा नहीं करेगा ना, ओके, तब तक शायद पैसा वो आता भी नहीं है, okay. So I am not saying don't save, but saving can not become your only objective. फिर एक, uh, मैनेजर क्या कर सकता है, he will try to use cheaper quality of raw materials, he will try to use all third class workers. मेरे को बोलो अगर ऐसा करेगा पैसा तो बच जाएगा, लेकिन आगे बोलो
Loss quality
the quality of the products will start to fall and ultimately company will suffer. वैसा नहीं हो सकता ना, ओके। तो लोगों ने बहुत सोचा फिर करें तो क्या करें, तो देन ना न्यू स्कीम स्टार्टेड टू इमर्ज। और आजकल की दुनिया के अंदर this concept is so big, no, it is there in final CA in income tax also, and it is there in final CA in my subject also, okay. Although जो वहां पे करने वाले हो, जो यहां पे वो करने वाले हो, वो अलग-अलग चीज है, but I will restrict myself to inter CA right now. मेरा एक ही काम है, I want to be telling every manager I will convert your cost centres into profit centres, ठीक है। From now onwards, P1 will transfer the goods to P2 not at cost, you transfer at a markup percentage. मतलब in this particular case, instead of you thinking that P1 is transferring to P2, you try to think that P1 is selling to P2, and whenever you will sell, you will sell at a price which is higher than your cost. Whenever you will sell at a price which is higher than a cost, in end you will start to make, आगे कुछ बोलो, some profit.
Profit.
And this selling price for us from now onwards will be known as transfer price. So instead of transferring at cost, we will start to transfer at transfer price. And obviously transfer price will be an amount which is higher than cost. ठीक है, अगर ऐसा होगा, we say we are converting departments from being cost centers to, आगे बोलो, to profit center. और अब मैं मेरे मैनेजर्स को एक डायलॉग मारूंगा, मैं उनको क्या बोलूंगा, देखो अभी तो सेल्स भी है, अभी तो कॉस्ट भी है, मतलब प्रॉफिट भी है, जितना तेरा डिपार्टमेंट प्रॉफिट जनरेट करेगा ना, उसका 10% तेरे को बोनस के तौर पे देगा। मेरे को अब जरा बोलो, now you are the manager of department 1, this is the, this is the incentive scheme that I have given to you. जितना भी प्रॉफिट तेरा डिपार्टमेंट कमाएगा उसका 10% विल बी योर बोनस। अब तेरे दिमाग में एक चीज नहीं आएगी, अब तेरे दिमाग में दो चीजें आएंगी। मेरे को बोलो क्या दो चीजें?
कॉस्ट
सर कॉस्ट कम करते हैं, वो तो पहले भी कर रहे थे। और दूसरी चीज बोलो
प्राइस ज्यादा
सर, सेल्स बढ़ाने का ट्राई करेंगे। Okay, the moment we try to be thinking कि सेल्स बढ़ाने का ट्राई करेंगे, ऑटोमेटिकली उससे क्या होना स्टार्ट हो जाता है, they will start to be thinking like you know let's sell to process 2, that is one thing, can we sell to outsiders also. तो धीरे धीरे क्या हो जाता है, P1 will start to expand its horizon. और याद रखना जब P1 बड़ा होगा शायद P2 भी ऐसा ही सोचेगा, P3 भी ऐसा ही सोचेगा, company will start to do better business. This is basically I want to be bringing P1 as part of the organization. I want P1 to be thinking that you are part of a bigger organization, but you are also kind of a small organization within yourself. Whenever you will produce, you will sell, you will generate some profit here. Okay, I will give you a percentage of that as your bonus. Automatically the managers will start to think like owners. Okay, वो लोग हमेशा सोचेंगे सेल्स कैसे बढ़ाएं, वो लोग सोचेंगे कॉस्ट कैसे कम करें। Automatically things will start to do good. अभी अपना जो काम है वो यही अपना काम है, ठीक है, और हम लोग एग्जैक्टली वही वाला चीज करने वाले हैं। लेकिन यहाँ पे और इश्यूज क्या आएंगे याद रखना। बोलने के लिए I can try to tell P1 department कि भाई you try to be thinking that you are an organization, but ultimately P1 is not a company by itself. ये जो सारे डिपार्टमेंट्स हैं they are part of the company, no? Okay, तो अब मैं तुमको एक एग्जांपल वो देने जा रहा हूं कि ये वाला सिस्टम काम कैसे करेगा। इस सिस्टम के अंदर मैं क्या करने वाला हूं, P1 will transfer to P2, obviously at a markup price. P2 will transfer to finished goods, obviously in this particular case at some higher price, and in end they will start to be generating some profits. लेकिन बाकी इश्यूज क्या आएंगे, अब काम करते हैं। सुनो, अभी तुम लोग कुछ लिखना मत, तुम लोग सिर्फ कैलकुलेटर्स अपने पास रखना। शायद ये वाला जो चीज मैं डेमोन्स्ट्रेट कर रहा हूं, मेरे को ये भी नहीं मालूम इसका क्वेश्चन पूरा का पूरा सॉल्व हो पाएगा या नहीं, लेकिन अगर तुमको ये चीज समझ में वो आ जाएगी, my lot part of work is going to be done. ठीक है, ध्यान से सुन, सुनते रहना। तो एक यहां पे प्रोसेस 1 था, ठीक है, एक यहां पे प्रोसेस 1 था। प्रोसेस 1 का तुम लोग को यहां पर कॉस्ट दे रहा हूं, क्वांटिटी दे रहा हूं, ठीक है, डिवाइड करके मेरे को कॉस्ट पर यूनिट मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले P1 department ने गुड्स बनाए। कितने गुड्स बनाए उन लोगों ने ना, इन ऑल यहां पर 100 यूनिट्स बनाए, ठीक, 100 यूनिट्स बनाए। हर यूनिट के लिए उनको 10 रुपए का खर्चा हुआ, ठीक है, 10 रुपए का खर्चा हुआ। Whenever I will be asking, please everybody unmute their mic and try to be speaking, क्योंकि ये वाला चीज तभी समझ में आएगा if you will speak out something, ठीक है। तो अपना जो कॉस्ट है वो यहां पर 1000 रुपीस का हो गया, ठीक है, अपना जो कॉस्ट है 1000 रुपीस का हो गया, ठीक।
अभी P1 ने अगर 100 यूनिट्स बनाए, it had to transfer these 100 units to P2 also. For some reason that even I don't know. क्या हुआ, उसने 100 के अंदर से 25 यूनिट नहीं ट्रांसफर किए to P2 for whatever reason. Okay, तो this is nothing but closing stock of P1, this is nothing but closing stock of P1, ठीक है। अच्छा, अभी this is closing stock of P1. Every department values their stock at their cost, ठीक है। साल के एंड में, साल के एंड में बैलेंस शीट भी तो बनेगा। याद रखना, बैलेंस शीट तो कंपनी का बनता है, बैलेंस शीट कोई डिपार्टमेंट का थोड़ी बनता है। बैलेंस शीट के एसेट साइड में किधर ना किधर स्टॉक भी तो आता है, स्टॉक के अंदर डब्ल्यूआईपी स्टॉक भी तो आता है, ठीक है। तो सबसे पहले प्रोसेस 1 का जो क्लोजिंग स्टॉक है बेटा, वो कितने यूनिट्स का था? 25 यूनिट्स का, ठीक है। सब लोग मेरे को जरा बोलो, everybody will value the stock at their cost, so 25 units will get valued at cost. मेरे को बोलो हर यूनिट का कॉस्ट कितना है, चिल्ला के बोलो 10।
And
तो 250 rupees will be the cost over here. Okay, तो तुम लोग अभी मेरे को एक चीज जरा वो बोलो ना, अगर मैंने 1000 के से 250 रुपीज सब्ट्रैक्ट किया तो आंसर आ जाएगा 750। मेरे को बोलो 750 represents what?
Cost of the remaining
Cost of the goods transferred. सबको ये वर्ड समझ में आ गया?
Yes, sir.
100 के अंदर से 25 यूनिट नहीं ट्रांसफर किए, मतलब 75 यूनिट्स तो ट्रांसफर किए ना यार, ठीक है। तो I am writing over here cost of goods transferred, cost of goods transferred, ठीक है। But whenever the first department will transfer the goods to the next department, it will not transfer at cost, it will transfer at a markup price. Okay. So therefore, in this particular case, I'm writing over here markup. ठीक है, markup. Markup मतलब profit होता है और कुछ नहीं, ठीक है। अच्छा, can we say एक बार markup add कर दिया, you will get your selling price और you will get your sales. तुमको समझा?
Yes.
But sales for the purpose of this chapter is not going to be called as sales. यहां पे हम लोग सेलिंग प्राइस वर्ड यूज नहीं करेगा। मैं सो नहीं रहा हूं, तुम लोग मेरे को बोलो सेलिंग प्राइस के बदले में कौन सा वर्ड यूज करेगा? ट्रांसफर प्राइस, ठीक है। अच्छा, मैं अभी तुम लोग को एक और चीज वो बोल रहा हूं, मेरे को बराबर से बोलना, ओके, मेरे को बराबर से बोलना। जो मार्कअप तय हुआ था ना, that was 1/4 of transfer price, that was 1/4 of transfer price. मतलब this figure was 1/4 of transfer price, 1/4 of transfer price is like 1/4 of selling price. मेरे को बोलो 1/3 of selling price is like 1/4 of selling price is, बोलो ना यार आगे, it is 1/3 of cost, no?
Third of cost. Yes.
ठीक है, तो in this particular case one third of 1/4 of transfer price will be nothing but 1/3 of cost. Okay, तो 750 का 1/3 करो तो कितना होता है?
250। तो ये वाला चीज जो है कितना आ जाएगा? 1000। Okay, if I ever ask you, if I ever ask you what was sales for process 1, तो तुम लोग क्या बोलेगा? What was sales for process 1?
One thousand.
1000 rupees. Obviously for कितना यूनिट्स बेटा? 75। मेरे को बोलो sales for process 1 will become, sales for process 1 will become, बोलो
Input of process
cost for process 2, no? जो किसी और के लिए सेल्स है मेरे लिए that will become cost, no?
Yes.
अच्छा सुनो, मैंने कैल्सी किसी से खरीदा, जिससे खरीदा उसके लिए सेल्स है, मेरे लिए तो कॉस्ट है ना वो वाला चीज, ठीक है। अच्छा तो अब ना मेरे को यहां पर बैलेंस शीट बनाने का है, बैलेंस शीट बनाने का है। बैलेंस शीट के अंदर स्टॉक भी तो आएगा, स्टॉक के अंदर डब्ल्यूआईपी स्टॉक भी तो आएगा। डब्ल्यूआईपी स्टॉक के अंदर अभी ना मैं इस कंपनी का हेड अकाउंटेंट था, head accountant, okay, top accountant, okay. मेरे को कंपनी का बैलेंस शीट बनाने का है। अगर मेरे को कंपनी का बैलेंस शीट बनाने का है तो मेरे को बैलेंस शीट के अंदर स्टॉक भी तो डालना है। तो मैंने प्रोसेस 1 के मैनेजर को फोन किया, मैंने उसको बोला भाई तेरे पास स्टॉक पड़ा हुआ है क्या? बोलता हाँ ना यार मेरे पास 25 यूनिट पड़ा हुआ है। मैंने बोला 25 यूनिट का तू वैल्यू बता, तो उसने मेरे को बोला 25 यूनिट का जो वैल्यू है ढाई, अ, 250 रुपीज है। अब मैं तुमको क्वेश्चंस पूछ रहा हूं, ध्यान से मेरे को आंसर करना। Is 250 at cost to process 1, yes और no?
Yes.
Yes, everybody values the stock at their own cost. तो ढाई, 25 यूनिट उसने वैल्यू किए थे अपनी कॉस्ट के ऊपर, उसका कॉस्ट कितने रुपीस का है? 10 रुपीस का है, ठीक।
Ten दस रुपया।
अभी my second question, and I only wanted to ask this question, is this 10 cost to the company also? क्योंकि बैलेंस शीट तो कंपनी का है, okay. Is this at cost to the company also?
Yes, sir.
Obviously yes, क्योंकि प्रोसेस 1 is the starting process, उसने और किसी से नहीं खरीदा हुआ।
Yes.
अरे तुमको समझ में आता है? So therefore process 1 is the starting process, वो किसी और से माल नहीं खरीदता है। So cost of process 1 will also be cost of the company, no?
Yes, sir.
Is this understood?
Yes. Yes.
So in this particular case process 1 का जो स्टॉक है it is at 250 rupees. Is this all okay?
Yes, sir.
अच्छा मेरे को बोलो ये जो बैलेंस शीट बन रहा है ये कंपनी का बन रहा है कि डिपार्टमेंट का बन रहा है?
Company.
तुम लोगों ने ऐसा कभी सुना कि हम लोग कंपनी के अंदर एक डिपार्टमेंट का बैलेंस शीट बनाएगा? ऐसा तो कुछ नहीं होता ना। You have to make balance sheet of the organisation only. तो चलो ठीक है, सुनो अभी तुमको एक और चीज समझ में आएगा। साल के एंड में तुम लोग बैलेंस शीट भी बनाओगे, साल के एंड में तुम लोग कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी तो बनाओगे ना यार। COSTING के अंदर that profit and loss account is called as costing profit and loss account.
Yes, sir.
तो मेरे को अभी कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी बनाने का है। मैं सोच रहा हूं कंपनी कितना प्रॉफिट कमाएगा, लेकिन company is comprised of departments. Can you say company का profit will be sum of the profits of the departments? Is this line okay?
ओके, तो मैं एक काम कर लेता हूं, अगर तुम लोगों ने मेरे को ऐसा बोला इट इज ओके, तो मैं एक काम अभी कर रहा हूं, ठीक है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। मैं अभी ये जो वन थर्ड ऐसा मैंने एरो बनाया ना, ये मैं निकाल रहा हूं, ठीक है। इस चीज को थोड़ा सा इधर शिफ्ट कर रहा हूं, ये चीज को थोड़ा सा इधर शिफ्ट कर रहा हूं, ठीक है। ये जो ढाई सौ रुपया है, this is the profit made by department one when it transfer to department two. Is this line okay?
Yes.
And profit of the company will be the sum of the profits of the department. So therefore मैं यहां पे टू फिफ्टी रुपीज बस इधर कॉपी कर रहा हूं और कुछ नहीं कर रहा हूं, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूं, COSTING पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड पे यहां पे लिख रहा हूं बाय प्रोसेस वन। और मेरे दिमाग में क्या थॉट चल रहा है भाई, यहां पर I have to find out profit of the company. Profit of the company will be sum of the profits of the department. तो डिपार्टमेंट वन ने अभी तक कितने रुपीस का प्रॉफिट कमा लिया है? ढाई, ढाई सौ रुपए का। कभी कमाया? जब उसने, आगे कुछ बोलो, जब उसने
ट्रांसफर किया है डिपार्टमेंट
डिपार्टमेंट टू को जब उसने ट्रांसफर किया। Is this okay?
Yes.
Yes.
Yes, sir.
यार सब लोग बोला करो, माइक अनम्यूट करने के अंदर you all can not be that damn lazy यार, तुम लोग अनम्यूट कर सकते हो। Is this okay?
Yes, sir.
ठीक है, अभी आगे सुनो। अभी ये चीज सबसे इजी था, क्यों? क्योंकि ये प्रोसेस वन था। अगर ये प्रोसेस वन था तो अभी जरा सोचना, प्रोसेस टू के अंदर कॉम्प्लिकेशन आती रहेगी, ओके। और कॉम्प्लिकेशन अब जरा ध्यान से सुनना, मेरे को बोलो, this is transfer price for P one, can we say this will become cost of P two? ठीक है, तो this is cost of P two, okay, everybody agrees to that. अभी पी टू को मेरे को जरा बोलो कितने यूनिट्स मिले?
Seventy-five.
Seventy five.
पी टू के लिए उसका कॉस्ट कितना था? पी टू के लिए वन थाउजेंड।
One thousand.
One thousand.
वो उसके ऊपर और भी तो काम करेगा, और मटेरियल, लेबर और ओवरहेड्स का और भी तो खर्चा करेगा। So therefore add further cost, add further cost of P two. उसने ना पांच सौ रुपए का और खर्चा किया मटेरियल, लेबर वगैरह का, ठीक है। तो ये जो पंद्रह सौ रुपया है, दिस इज टोटल कॉस्ट, ठीक है। तुमको समझ में आएगा यूनिट्स तो वो ही रहे बेटा, उसी यूनिट्स के ऊपर उसने और मटेरियल डाला और लेबर डाला और ओवरहेड्स डाला, ठीक है, तो यूनिट्स तो उतने ही रहे। तो टोटली डिपार्टमेंट टू ने कितने यूनिट्स प्रोसेस किए मेरे को बोलो?
Seventy five.
सेवेंटी फाइव, ठीक है। उसका टोटल कॉस्ट कितना हो गया? पंद्रह सौ। This is total cost of which department, which department?
Two.
P two. मैं इसको और इसको डिवाइड कर रहा हूं, मैं इसको और इसको डिवाइड कर रहा हूं, तो मेरे को जरा बोलो वो कितना आ जाएगा? ट्वेंटी, ठीक है। कैन वी से ये सेवेंटी फाइव यूनिट्स अगर पी टू ने बना दिए, should transfer to finish goods department, क्योंकि दो ही डिपार्टमेंट्स है, पी वन से पी टू जाएगा, पी टू से फिनिश गुड्स जाएगा। Is that okay? But for some reason, for some reason उसने भी ना पच्चीस यूनिट नहीं ट्रांसफर किए, तो this will be closing stock of P two department, ठीक है। उसने पच्चीस यूनिट नहीं ट्रांसफर किए, तो पच्चीस यूनिट फिर वैल्यू तो करने पड़ेंगे और क्या, ठीक है।
मेरे को जरा बोलो, 25 unit will be valued by process 2 at its cost. मेरे को बोलो P2 के लिए कॉस्ट कितना है? P2 के लिए 20, 20 ना, हर एक department I will value my stock at my cost, no यार, so therefore my cost is 20। Okay, so 25 into 20 कितना रुपीस आ जाएगा बेटा? 500। अच्छा, तो मेरे को अभी तुम लोग जरा बोलना, 50 यूनिट्स बच गए, यहां पे आ गया 1000 रुपीस। मेरे को जरा बोलो ये 1000 क्या रिप्रेजेंट करता है?
Cost of 50 units.
Finish goods.
बोलो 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 बोलो। Cost of goods transferred, no,
Goods
cost of goods transferred, cost of goods transferred, ठीक है। अच्छा, अभी जब P2 finish goods को ट्रांसफर करेगा तो भी तो मार्कअप प्राइस के ऊपर ही, ही करेगा ना, करेक्ट नो? उसको भी तो प्रॉफिट मांग, मांगता है ना यार। सो देयरफॉर एड मार्कअप। तुम्हारे को अभी एक प्रोसेस का एक्सपीरियंस है, अभी अपना पोपट मत करवाना। एक बार ये वाला चीज कर लेगा, this will give you transfer price for P2। मेरे को बोलो transfer price for P2 will become, आगे बोलो ना यार सब लोग, cost for finish goods. Is that okay? अब मैं तेरे को मार्कअप का परसेंटेज दे रहा हूं। मार्कअप जो यहां पर तय हुआ था ना, रेड के अंदर I am writing like, uh, like before, it was 1/4 of transfer price. अभी सब लोग मेरे को जरा बोला 1/4 of transfer price is
Third of
1/3। लेकिन अब मैं ये वाला जो अमाउंट है वो चेंज कर देता हूं, मेरे को 1/4 नहीं करना है, मैंने पिछली बार भी 1/4 ही रखा था, आई मेक it चलो 1/3। मेरे को जरा बोलो 1/3 of transfer price will be, बोलो हाफ ऑफ कॉस्ट। तो मैं यहां पर मेरे को जरा बोलो एक नंबर मेरा लिखने का मन कर रहा है, मैं यहां पे क्या नंबर लिखूं?
Five
500, that is half of this. सबको हाफ का फंडा समझ में आ गया?
Yes, sir.
ठीक है, तो तेरा ये वाला चीज आ जाएगा 1500। मेरे को जरा बोलो 1500 इज अ कॉस्ट फॉर कितना यूनिट्स यार? 50 units. And this is cost of which department? बोलो मेरे को। This is cost of finish goods department. P1 transfers to P2, P2 transfers to finish goods. ठीक है, अब मेरा गला थक गया, प्लीज हेल्प मी। ओके सुनो, फिनिश गुड्स डिपार्टमेंट 1500 उसका कॉस्ट है, उसको कितने यूनिट्स मिले बेटा? 50। 1500 को 50 से डिवाइड कर तो कितना आ जाएगा? 30। ओके ठीक है, अब सॉलिड सुनना, अभी सॉलिड सुनना। मैं ना अकाउंट्स का हेड था, ठीक है, मेरे को मेरे बॉस ने बोला कि ना आपको बैलेंस शीट बनाने का है। मैंने बोला मेरा तो वही काम है, मैं बनाएगा। तो in this particular case asset side पे स्टॉक आता है, स्टॉक के अंदर डब्ल्यू आई पी आता है। मैंने प्रोसेस 2 मैनेजर को पूछा, भाई तेरे पास स्टॉक है क्या? तो पहले मेरे को बोलो वो बंदा क्या बोलेगा, यस के नो?
Yes.
यस। मेरे को बोलो कितने यूनिट्स का स्टॉक है?
25। उसे मेरे को बोला यार 25 यूनिट का स्टॉक मेरे पास पड़ा हुआ है। मैंने बोला 25 यूनिट वो भाड़ में गया, तू मेरे को उसका अमाउंट बोलना। ओके, तो obviously every department will value the stock at their cost. तो मेरे को जरा बोलो, department 2 will tell me what, मेरे 25 यूनिट का कॉस्ट कितना है, बोलो, वो लिख,
Four five
पाँच सौ
बोलो 500 रुपया ना।
पाँच पाँच
Yes sir.
ओके, अभी तुम्हारा कैल्सी तुम्हारे पास रखना और अपनी अक्कल तो अपने पास सॉलिड रखना। मेरे को जरा बोलो, दो क्वेश्चन पूछ रहा हूं, पहले भी पूछे थे, इस 500 एट कॉस्ट टू प्रोसेस 2, यस और no?
Yes.
Yes.
Yes, it is a universal rule, everybody will value stock at their cost. Okay, तो इट इज देयर कॉस्ट, ठीक है। उसने तो 20 रुपए के ऊपर ही वैल्यू किया, 20 रुपए तो उसका कॉस्ट है। But most important question, is it at cost to the company also?
No.
No, obviously not. बेटा P2 ने किससे खरीदा था? P1 से। और P1 ने जब P2 को ट्रांसफर किया था तो बीच में अपना प्रॉफिट चार्ज किया था ना।
Yes, sir.
अभी तुमको एक रूल समझ में आएगा, you can not make profit by selling to yourself. Common sense है ना वो। This is balance sheet of the company, this is balance sheet of the company. Balance sheet of the company के अंदर stocks have to get valued at cost to the company, no, but this 500 रुपया is not at cost to the company, this is at cost to the
Yes, sir. Process
process 2. Okay, but you have to get it at stocks to the company. तो अभी देखो मैं क्या कैलकुलेशन करेगा, ध्यान से देखना कि मैं अभी क्या शानागिरी में करने वाला है। मेरे को जानने का है इस 500 के अंदर, मेरे को आगे सेंटेंस कंप्लीट करके दो ना, मेरे को जानने का इस 500 के अंदर
प्रॉफिट कितना है प्रोसेस टू का?
किसका प्रॉफिट है। किसका प्रॉफिट बोले तो कौन से डिपार्टमेंट का?
Department one का।
डिपार्टमेंट 1 का। याद रखना P2 की कॉस्ट के अंदर डिपार्टमेंट 1 का ही प्रॉफिट वो होएगा ना, डिपार्टमेंट 2 की कॉस्ट के अंदर डिपार्टमेंट 2 का प्रॉफिट तो नहीं हो सकता ना।
Yes. No, sir.
नहीं sir.
ओके, थैंक यू। तो अब वो वाली फिगर मेरे को निकालनी पड़ेगी और वो वाला करना बहुत इजी है। सब लोग मानते हो 500, दिस 500 इज पार्ट ऑफ दिस 1500, सब लोग मानते हो?
Yes.
ठीक है।
Yes.
और इस 1500 के अंदर पिछले वाले डिपार्टमेंट का ही जो प्रॉफिट था वो 250 रुपए का था ना,
Yes, sir.
Yes sir.
Yes.
सबको समझ में आ गया? तो अब मैं लास्ट स्टेटमेंट के साथ ये वाली चीज खत्म कर रहा हूं। इस 1500 के अंदर फिर से बोलता हूं, दिस 500 इज पार्ट ऑफ दिस 1500, और इस 1500 के अंदर, इस 1500 के अंदर अपने ही पिछले डिपार्टमेंट का 250 रुपए का प्रॉफिट था। तो अब देखो मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कैसे कर रहा हूं। 1500 के अंदर अपने ही डिपार्टमेंट का प्रॉफिट 250 रुपए का था, तो ये 500 के अंदर कितने रुपीस का होगा? क्रॉस मल्टीप्लाई करो, मेरे को आंसर बताओ।
83.33.
83.33। I will take that figure as 83। Okay, ये वाला फिगर मैं ब्लू के अंदर I am writing and I will write down this particular figure as 83। अब तुम लोगों को ना, मेरे को सब लोगों को समझा कि 83 कैसे आया, तो अभी सब लोग मेरे को ना 83 डिफाइन करके दो।
Yes.
If you can define it you are a genius. मेरे को बोलो व्हाट इज 83? 83 रुपीस क्या है, मेरे को तुम लोग वो समझाओ। 83 रुपीस क्या है?
Purchase cost.
Cost of producing 25 units.
सब गलत। मेरे को बोलो 83 क्या है?
Profit of first.
It is the profit of department 1 that went inside the closing stock of department 2.
P1 on producing.
Yes, sir.
Yes.
तुमको समझा ये वाला चीज?
Repeat, sir. Repeat, sir. Yes, sir.
This is profit of department 1 that went inside closing stock of department 2. समझा तुमको? मैं एक और लाइन बोलता हूं, देखो वो समझ में आता है कि नहीं। 83 also represents profit made by department 1 but profit not made by department 2.
Yes, sir.
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। डिपार्टमेंट 1 का भी प्रॉफिट कमाता है जब भी डिपार्टमेंट 1 गुड्स बना के डिपार्टमेंट 2 को ट्रांसफर कर देगा, लेकिन डिपार्टमेंट 2 का भी प्रॉफिट कमाएगा जब वो गुड्स बना के फिनिश गुड्स को ट्रांसफर कर देगा। लेकिन अभी ये वाला तो गुड्स ट्रांसफर हुआ ही नहीं ना।
Yes, sir.
तो दिस 83 रिप्रेजेंट्स, फिर से बोलो, this 83 represents
Profit of process one
profit of department 1 that went inside
Profit not
closing
closing stock of department 2। या फिर इसी चीज को बेटर अंग्रेजी के अंदर बोलूं, it is profit realised by department 1 but not realised by department 2। तुमको समझ में आता है?
Yes.
Yes.
अब जरा सोचना मैं इस 83 के साथ क्या क्या करेगा। ओके, सबसे पहले मैं क्या सोचेगा, मैं हेड अकाउंटेंट है, मैं हेड अकाउंटेंट है, मैंने डिपार्टमेंट 2 के मैनेजर को पूछा था साले तेरा क्लोजिंग स्टॉक कितना है, उसने बोला था कि 500 रुपए का मेरा क्लोजिंग स्टॉक है, लेकिन 500 रुपए के अंदर तो आगे बोलो, आगे बोलो, 83 रुपीस का डिपार्टमेंट 1 का ही प्रॉफिट है।
Eighty.
तो तुमको समझ में आएगा दिस 417 विल रिप्रेजेंट व्हाट, मेरे को बोल देना please. This is cost of closing stock of process 2 but at cost to the company.
Company.
तुमको समझ में आता है?
Company.
बस इसी 83 को जब तुम लोग थोड़े से बड़े हो जाओगे, थोड़ा सा अकाउंट्स कर लोगे, ब्रांच अकाउंट्स कर लोगे, डिपार्टमेंट अकाउंट्स जो डिपार्टमेंटल अकाउंट्स है वो कर लोगे, कोई तेरे को बोल देगा this is nothing but stock reserve.
Yes, sir.
Okay, मेरे को इतना भारी भरकम वर्ड समझ में नहीं आता, लेकिन मेरे को ये समझ में आता है दैट 83 rupees is the profit of department 1 that went inside the closing stock of department 2, इसलिए उसको निकालना पड़ेगा। Is that okay?
Yes sir.
ठीक है, अभी तुम लोग ना आउट ऑफ द बॉक्स कुछ सोचो और तुम लोग जरा ये वाला चीज अभी सोचना, तुमको स्ट्राइक होएगा। I know that you all are intelligent people. Okay, ये 83 का दो इफेक्ट होना चाहिए। This is profit and loss account of the company, this is profit and loss account of the company. इस 83 का दो इफेक्ट होना चाहिए, एक तो यहां से लेस हो गया, मेरे को जरा बोलो एक और इफेक्ट भी होना चाहिए, अक्कल यूज करो, बताओ मेरे को, बताओ मेरे को,
आपका
बोलो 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 बोलो। ये 83 रुपीस तुम्हारे COSTING पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड पे आएगा।
प्रोसेस में ऐड होगा कौन सा
ये 83 रुपीस को बोलता है डेबिट साइड पे सर क्यों आएगा? एक मिनट मेरे को बोलो costing profit and loss account के through what do you all try to find out, पहले मेरे को वो तो बोलो।
Actual profit of
एक्चुअल प्रॉफिट ऑफ, ऑफ के आगे बोलो ना कंपनी।
company.
अब, अब जरा सोचो, अभी तक मैंने क्या किया था, मैंने 250 रुपया क्रेडिट कर दिया था। मेरे को बोलो 250 रुपए का प्रॉफिट अभी तक किसने कमाया था?
Process one.
Yes.
प्रोसेस 1 ने। जब उसने प्रोसेस 2 को ट्रांसफर किया, सो आई क्रेडिटेड 250 रुपया, बराबर से सुनना सब लोग, आई क्रेडिटेड 250 रुपया to the credit of costing profit and loss account on the assumption that company will also realise this particular profit. लेकिन अभी उसके अंदर से 83 रुपीस का जो प्रॉफिट है वो कंपनी रियलाइज नहीं करेगा, क्योंकि ये वाला स्टॉक बिकेगा ही नहीं, क्योंकि ये वाला चीज क्लोजिंग स्टॉक के अंदर अटक गया।
Yes sir.
Yes sir.
तुमको इतना लंबा लाइन विदाउट फुल स्टॉप समझ में आया?
Yes sir.
तो this is profit realised by process 1 but it is not realised by the company.
Company.
एक मिनट, अभी तुमको ये दोनों लाइन मेरे को कंप्लीट करके देना। मेरे को बोलो डिपार्टमेंट कभी प्रॉफिट कमाता है?
ट्रांसफर करता है।
जब वो नेक्स्ट डिपार्टमेंट को ट्रांसफर करता है, लेकिन साला कंपनी का प्रॉफिट कमाता है
जब वो फिनिश।
जब वो गुड्स बेचता है। अगर गुड्स बिकेगा तो प्रॉफिट रियलाइज हो रहा है, अगर गुड्स नहीं बिकेगा मतलब प्रॉफिट इज अनरियलाइज, नो।
Yes.
तो कई लोग ना इसको अनरियलाइज प्रॉफिट भी बोलता है। ओके, अगेन मेरे को इतना भारी भरकम वर्ड समझ में नहीं आता, मेरे को ये समझ में आता है कि मेरे को 83 रुपीज रिवर्स करना पड़ेगा, क्योंकि 83 rupees is a profit which is not realise by the company and this is profit and loss account of the company. सबको समझ में आ गया?
Yes sir.
चलो ठीक है, अगर तुमको समझ में आ गया तो अभी तुमको आगे वाली स्टोरी शायद इतनी मुश्किल नहीं लगेगी, अगर तुमको ये चीज समझ में आ गया तो, ऑल्दो आई एम कंटिन्यूइंग। तो देखो मैं क्या कर रहा हूं, ये 83 रुपीज ना मैं ब्लू के अंदर लिख रहा हूं, 83 रुपीज ब्लू के अंदर लिखा, ठीक है। 250 के अंदर से 83 रुपीज लेस हो गया, तो 250 के अंदर से 83 लेस हो जाएगा। This will give you in this case 250 minus 83, 167। 167 जो इधर मैं लिख रहा हूं ना, एग्जैक्टली सेम थिंग तेरे costing profit and loss account के अंदर भी हो रहा है। अभी तक मैंने 250 माइनस 83 यहां पे नेट फिगर ही लिखा है। Can anybody tell me just like that, just like that, मेरे को इंटरेस्ट लगता है कि तुम लोग आंसर कर पाओगे, इसलिए I am asking this particular thing. जो अभी तक 167 अपने को दिखाई दे रहा है, मेरे को बोलो दैट रिप्रेजेंट्स व्हाट?
Actual profit.
Realize profit.
This is representing realized profit. Okay, till now this is our realized profit, क्योंकि this profit I think company must have realized, क्योंकि जो unrealized था वो तो लेस कर दिया ना।
Yes.
ठीक है, now we are continuing, now we are continuing.
Yes, sir.
I am on the right track because I hope so you all are understanding. Okay, सुनो आगे, costing profit and loss account. This is profit and loss account of the company, but company is comprised of departments. Department 2 ने भाई साहब कितने का प्रॉफिट कमा लिया? 500 रुपए का। मेरे को बोलो डिपार्टमेंट 2 ने ये वाला प्रॉफिट कभी कमाया था?
जब उसने वो
जब उसने, बोलो सब लोग, जब उसने, आगे बोलो, आगे बोलो, आगे बोलो, फिनिश गुड्स को ट्रांसफर किया था।
फाइनल डिपार्टमेंट
तो मैं 500 रुपए इधर ऐड कर रहा हूं क्योंकि कंपनी ये वाला प्रॉफिट कमा रहा है। ओके, तो मैं यहां पर लिख देता हूं बाय प्रोसेस 2, कितना रुपीस? 500। जो इधर आ रहा है डिट्टो सेम चीज यहां पर भी आ रहा है। So therefore this figure will be 667। ठीक है, बस मैं ऑलमोस्ट लास्ट स्टेज तक पहुंच गया हूं। ठीक है, keep your energies going. Okay, और ये वाली चीज अब मेरे को आंसर करना, you know most of the things. मेरे को बोलो इस स्टेज पर गुड्स कहां तक पहुंच गए? कहां तक पहुंच गए?
फिनिश को
फिनिश गुड्स। ठीक है, अभी फिनिश गुड्स को, फिनिश गुड्स डिपार्टमेंट को गुड्स बेचने का था। मेरे को बोलो फिनिश गुड्स डिपार्टमेंट के पास कितने यूनिट्स पहुंचे?
पचास fifty.
50। बेचने के लिए गया, 10 यूनिट नहीं बिके। ठीक है, तो can we say this will be nothing but closing stock of finish goods, no?
Yes.
Yes, sir.
अच्छा, और अभी नेक्स्ट टर्म अगर मैं तुमको पूछूं और अगर तुम लोग को ना आए, खुद को सॉलिड मारना, मेरे को जरा बोलो जो ये वाली टर्म आएगी इधर, जो ये वाली टर्म आएगी इधर, मेरे को बोलो this term should be called as what?
Sales.
मैं मर जाऊं आज ही, हाँ मैं और मर जाऊं,
Transfer price.
Stop.
बड़ा मर जाऊं, बोलो
Yes.
Stop sale.
सुनो ये लोग, हाँ, this will be cost of goods sold.
Cost of sale.
Is this language understood?
Yes.
Finish goods department के पास 50 यूनिट आए, 10 यूनिट नहीं बेचे, तो मतलब उसने 40 यूनिट तो बेचे ना। So therefore this particular figure will be called as cost of goods sold. Is that okay?
Yes, sir.
अच्छा, लेकिन उससे पहले फिनिश गुड्स डिपार्टमेंट को अपना स्टॉक वैल्यू करने का है, तो मेरे को जरा बोलो फिनिश गुड्स डिपार्टमेंट के पास कितना यूनिट्स क्लोजिंग स्टॉक के अंदर पड़ा हुआ है? थोड़ा जल्दी जल्दी बात करो ना, अभी मेरे पास 10 यूनिट। मेरे को जरा बोलो every department will value the stock at their cost, so finish goods department will value the stock at their cost. मेरे को बोलो फिनिश गुड्स डिपार्टमेंट का कॉस्ट कितना है?
30। So 10 into 30 will make it कितना? 300। Can you से this particular figure will be 1200?
Yes sir.
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। सुनो, अभी उसके बाद ये 40 यूनिट मार्केट के अंदर बेच के आएँगे, ठीक है, मार्केट के अंदर बेचेंगे तो अपने को सेल्स होएगा। Is that okay?
Yes.
Yes.
अच्छा, ये जो 40 यूनिट है ना मार्केट के अंदर बिके 50 रुपए के ऊपर, 50 रुपया इज माय सेलिंग प्राइस, ठीक है, तो कहने से 2000 रुपए का सेल्स हो गया।
Yes.
Yes.
तो बीच में अभी कंपनी ने कितने रुपीस का प्रॉफिट कमा लिया? 800। इज दैट इज दैट 800 ओके?
Yes.
Yes.
अभी तुमको एक चीज तो समझ में आएगा बेटा, 800 तो रियलाइज प्रॉफिट ही है,
हाँ। Yes.
क्योंकि ये वाला प्रॉफिट हुआ है by selling to the customers, no, तो ये वाला तो 800।
Yes.
लेकिन मेरे को तुमको ये चीज अभी नहीं पूछने का है, थोड़ी देर के बाद आई अगेन आस्क। लेकिन अब मेरे को जरा बोलो, मैं हेड अकाउंटेंट था, मैं हेड अकाउंटेंट था तो मेरे को बैलेंस शीट भी तो बनाने का है, बैलेंस शीट बनाने का है तो मेरे को डब्ल्यूआईपी का स्टॉक भी लिखने का है। आगे बोलो ना, आगे बोलो ना, फिनिश गुड्स का भी स्टॉक लिखने का है। मैंने फिनिश गुड्स डिपार्टमेंट के मैनेजर को पूछा, भाई तेरे पास स्टॉक है? उसने बोला हाँ मेरे पास स्टॉक है। मैंने उसको पूछा कितने यूनिट का स्टॉक है? वो बोलता मेरे पास 10 यूनिट का स्टॉक है। मैंने बोला 10 यूनिट का वैल्यू बता। उसने मेरे को बोला 10 यूनिट का वैल्यू इज, बोल आगे,
तीन सौ।
300। तो every department will value the stock at their cost, no. And my same question for the third time, मेरे को बोलो इस 300, इस 300 at cost to finish goods department, yes और no?
Yes sir.
Yes, it is always at cost only. Every department will value the stock at their cost. They will value the stock at their cost. Most important. Is this at cost to the company also?
No sir.
No.
Two का
अभी ये क्वेश्चन का आंसर मेरे को लगता है half people will give right, half people will give wrong. इस 300 के अंदर किसी ना किसी का तो प्रॉफिट है। मेरे को बोलो किसका प्रॉफिट है,
डिपार्टमेंट टू कर दिया।
बोलो। मैंने बोला था half of you all will give wrong. इसके अंदर सुनो घोंचू लोग, इसके अंदर दोनों का प्रॉफिट है।
दोनों का
इसके अंदर डिपार्टमेंट 1 का भी प्रॉफिट है, डिपार्टमेंट 2 का भी प्रॉफिट है। तुमको समझा जो मैं बोला बेटा?
Yes sir.
डिपार्टमेंट, एक मिनट, फिनिश गुड्स तक गुड्स कैसे पहुँचा? P2 ने ट्रांसफर किया। P2 को भी किसने ट्रांसफर किया था? P1 ने। तो दोनों ने अपना प्रॉफिट चार्ज किया ना इसके अंदर, ठीक है।
Yes sir.
और अभी ये चीज करना मेरे लिए बहुत चिंदी हो गया। देखो 300 इज पार्ट ऑफ 1500, 1500 के अंदर 667 is the total profit of all the departments till now. तुमको लैंग्वेज समझा?
Yes sir.
Yes, yes.
Yes.
ठीक है, तो 300 के अंदर कितने का होएगा? 1500 के अंदर खुद के ही डिपार्टमेंट्स का प्रॉफिट 667 है, तो 300 के अंदर कितने का होएगा? बोलो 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 बोलो।
133। मैं ब्लू के अंदर लिखता हूं 133, 134, वो ठीक है। सुनो सब लोग मेरे को बोलना प्लीज, मेरे को बोलो 133 का इधर जाकर दो इफेक्ट होता है। एक सेकेंड, मैंने फिनिश गुड्स डिपार्टमेंट को पूछा भाई तेरा क्लोजिंग स्टॉक कितना था, उसने बोला 300 था। अरे ब्लैक कलर आ जाना यार, तो 300 था, मैं मर जाऊं आज, तो 300, 300 ठीक है। मेरे को जरा बोलो ये जो 133 है, कैन you से 133 इज नथिंग बट, पहले मैं अंग्रेजी के वर्ड बोलता हूं, सुनो, 133 is nothing but profit realized by department 1 and department 2, but it is not the profit which is realized by
The company.
या कंपनी या फिनिश गुड्स, आपको जो भी बोलने का है वो चलेगा। इस 133 का पागल लोग दो इफेक्ट होएगा, मेरे को बोलो क्या दो इफेक्ट होएगा।
Minus stock reserve
यहां पर 133 लेस कर लेगा, इज दैट ओके? अच्छा मैं एक मिनट रुको रुको, ये 133 क्यों लेस किया, 133 क्यों लेस किया?
अरे
क्योंकि this is profit of the company, this is profit of our own departments, correct no? And we have to value stock at cost to the company. तो मेरे को बोलो ये जो 167 रिप्रेजेंट, ये जो बैलेंसिंग फिगर है 167, ये क्या रिप्रेजेंट करता है? Stock at cost to the cost to the company, क्योंकि अपने डिपार्टमेंट्स का जो भी प्रॉफिट था वो तो हम लोगों ने लेस कर दिया ना, ठीक है।
Yes, sir.
और ये 133 का अभी एक दूसरा इफेक्ट भी आएगा, मेरे को बोलो दूसरा इफेक्ट क्या होएगा, मैं तब तक सर्कल वो मार, वो मारता ही रहेगा। बोलो debit side of costing P&L account, so therefore again यहां पर वो लिखेगा स्टॉक रिजर्व कितने का 133। सब लोग मेरे को बोलो इधर डेबिट क्यों करता है बेटा? क्योंकि this is not a profit realised by the company. मेरे को बोलो why it is not a profit which is realised by the company? क्योंकि अभी तक सेल नहीं हुआ। क्यों सेल नहीं हुआ? क्योंकि वो क्लोजिंग स्टॉक के अंदर ही पड़ा हुआ है ना।
Yes.
बस तुम्हारा काम खत्म। And I am ending up with this 667 अभी तक रियलाइज था, लेकिन उसके से 133 वाज अनरियलाइज, सो 667 minus 133, 534 can we say is nothing but the realized profit of the company.
Yes.
But I will add one more thing to it. ये जो 800 रुपया है भाई साहब, this in any case is realized, no, क्योंकि ये तो सेल हुआ है ना यार, ये तो हम लोगों ने कस्टमर लोगों को ही चूना लगा के ये वाला गुड्स बेचा है, तो ये वाला जो 800 है this in any case is realized only.
Yes.
Okay, and finally I am doing the same thing जो पिछले लेक्चर के अंदर किया था। ये COSTING पीएनएल अकाउंट है, याद जरा करो, COSTING पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड पे सेल्स आता है, याद आता है?
तो सेल्स 2000 रुपए का आएगा।
Yes, sir.
डेबिट साइड पे कॉस्ट ऑफ सेल्स आता है, cost of sales will be same as cost of goods sold, क्योंकि मैंने एडमिन और एसएनडी कुछ दिया ही नहीं। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड बच्चा 1200 रुपए का था।
बारह सौ।
ओके, बस अभी अगर ये वाला बैलेंसिंग फिगर तुम लोग निकालोगे, this particular profit will be ditto same as sum of these two particular things. जो मैं वहां पे कर रहा हूं वही यहां पर भी कर रहा हूं। सो देयरफॉर यहां पर तुम्हारा जो प्रॉफिट आ जाएगा 1334। लास्ट टाइम सब लोग मेरे को बोलना 1334 is a profit of the company, और I can also be saying it is the,
Combined profit of all the
it is the realised profit of the company. सबको समझा?
Yes.
क्योंकि जो भी अनरियलाइज था हम लोगों ने वो वाला चीज जो है वो यहां पर निकाल ही दिया।
Yes, sir.
सो देयरफॉर दिस इज यहां पे रियलाइज प्रॉफिट। मेरे दो ऑब्जेक्टिव साथ में खत्म हो गए। कोई अगर मेरे को ये पूछेगा sir stock will get valued at cost to the company, I will say yes, these are the figures at cost to the company. Is this understood?
Yes, sir.
And this is nothing but the realized profit of the entire company. This is your entire, जो भी तुम लोग डिपार्टमेंटल अकाउंट्स के अंदर पूरी जिंदगी में करोगे ना, that I have finished up with you all. ठीक है, इसके ऊपर तो किधर भी तो कुछ नहीं आता। ठीक है, मैक्सिमम तुम लोग, ओ एक चीज और बोल सकता हूं, ये जो क्लोजिंग, ये जो रिजर्व्स है ना, these are called as closing stock reserves of this year. ठीक है, नेक्स्ट ईयर जब आप costing profit and loss account बनाओगे ना, next year, next year, next year हम लोग इस 83 और 133 को क्रेडिट करेगा to costing profit and loss account as opening stock reserves. Okay, को बोलता है सर क्रेडिट क्यों करेगा? मेरे को बोलो इस साल डेबिट क्यों किया था? क्योंकि these were not realised. Okay, next year I will credit them to costing PNL account by thinking that next year these goods will get sold and this profit will get realized by the company. तुमको समझा? I will credit them with that particular assumption.
Yes, sir.
कोई मेरे को बोलता है सर अगर नेक्स्ट ईयर भी नहीं बिका तो, तो, तो फिर से क्लोजिंग स्टॉक रिजर्व तो यहां पर वो बना ही देना ना। तुमको समझा ये वाला चीज?
Yes, sir.
मैं last sentence I am saying it once more. Next year I will credit these closing stock reserves as opening stock reserves on the assumption that company will sell these goods to the customer and will realize these particular profits. कोई मेरे को बोल सकता है सर अगर नेक्स्ट ईयर भी ये वाला गुड्स नहीं बिका तो so again I will make closing stock reserves in the next year. No,
Okay. Yes, sir.
this process will continue. हर एक पिछले साल का closing stock reserve will become opening stock reserve और ये वाला चीज चलता रहेगा। अगर मैं तुमको कुछ भारी भरकम वो इंग्लिश बोलूं तो चलेगा?
Yes, sir.
सुनो मैं क्या बोलता है, all these things are only coming because of one thing, timing differences. Timing differences is what? Timing differences is अगर डिपार्टमेंट ने इस साल गुड्स बनाया और वो वाले गुड्स बिक गए, then there is no timing, uh, then there is no timing difference because profit is realized.
Yes. Yes, sir.
सब लोग बोलो ना यार।
Yes, sir.
लेकिन अगर कम, लेकिन अगर डिपार्टमेंट ने इस साल गुड्स बनाए और कंपनी ने नेक्स्ट ईयर गुड्स बेचे तो स्टॉक रिजर्व आएगा ना।
Yes, sir.
तो these are timing differences which create all these particular kind of issues. Okay, department किसी साल प्रॉफिट कमाता है और डिपार्टमेंट किस साल प्रॉफिट कमाता है जब वो गुड्स बना के ट्रांसफर कर देता है, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट कमाता है जब वो कस्टमर लोगों को बेचता है। अगर ये सारी चीजें एक ही साल के अंदर हो जाएगा तो प्रॉफिट विल गेट रियलाइज्ड, लेकिन अगर ये दोनों चीजें एक साल के अंदर नहीं हो जाएगा then in that case what will start to come?
Timing difference.
Stock reserves. मेरा काम इस चीज से खत्म हो गया। अभी जो मैंने तुमको बोला, मेरे को ऑनेस्टली बोलना, तुमको ये वाला चीज 22 आवर्स तक याद रहेगा, 22 आवर्स तक, क्योंकि मेरे को जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ना वो बिल्कुल यही वाला क्वेश्चन वो करने का है मेरे को।
हाँ।
ओके, ऑलमोस्ट ऐसा ही है, वहां पे यही वाले फंडाज आएंगे, लेकिन मेरे को वो क्वेश्चन इकट्ठा एक लेक्चर के अंदर ही करने का है। मैं तुमको थोड़ा सा नोट्स दे रहा हूं, बाकी we will be doing the question in the next lecture, क्योंकि वो लेक्चर, क्योंकि वो क्वेश्चन के लिए 1 आवर जाएगा और मेरे को ब्रेक नहीं करना है उसको। ठीक है, तुम लोग अपनी नोटबुक्स के अंदर लिखो जरा प्लीज, लिखो in your notebooks, you all write down.
Note का पेज छोड़ा था वहाँ पे।
हाँ, तो नोट्स में आ जाओ और वहां, अ, वहां पर जरा लिखो, लिखो note for question number 9 and 10, ऐसा लिखना, note for question number 9 and 10 लिखो, write down. In all the questions, मैं I am trying to write down on screen also, I don't know till when I can write. लिखो in all the questions except question number 9 and 10, processes are treated as cost centers. जैसे से एक, अ, आगोश जो आपने चीज वो पूछा था ना, उसको लोडिंग बोलते हैं। Loading is nothing but markup, okay, it is not an alternate term for stock reserve. Stock reserve is loading which is there inside the closing stock. I hope you understand that, ठीक है? But loading means a profit, okay? So therefore this entirely is loading, okay? अच्छा, in all the questions except question number 9 and 10, processes are treated as cost centers. They are evaluated based on cost savings.
We want, एक, अ, पैराग्राफ के तौर पे all write down, we want to convert these cost centers into Profit Centres and evaluate them based on profit. Hence, we transfer at capital letters में लिखना markup price called as transfer price. आगे, in such cases we will have to account for stock reserve dash unrealized profit at the end of each year to find stock position and profit of the company. बस यहाँ पे लिख लेना also refer departmental accounts in, शायद पेपर 1 के अंदर ही आता है वो अकाउंट्स।
Unrealized profit at the end of each year to find stock position and profit of the company. चलो सुनो, बाकी अभी लेट्स मीट अप टुमारो। कल तुम्हारा एक कॉन्ट्रैक्ट COSTING का मैं test लूंगा। I don't know for what period, mostly शायद वो 20 मिनट्स का ही वो होगा। Uh, that is one thing. उसके अंदर अगर Cost Sheet भी डालूंगा, I will give that extra time. I have not yet thought that what I am going to be doing. तो पहले मेरे ख्याल से शायद वो वाला test हो सकता है, ओके, वो होएगा ही होएगा, but for what duration that I am not aware. The moment that thing is done, we will start away to solve that question for which I have explained you this entire thing, ठीक है? So ये वाली चीज कल तक याद रख लेना, उसके बाद तो याद हो ही जाएगा because in any case हम लोग सम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है? अ, कुछ और डाउट है तो अभी वो पूछ लेना, वरना I am all done for today.